सवेलाई हार्दिक नमस्कार शदेजें आज अपनी महाभारत मतिश नामक स्रिंखला मा यावरू सवेलाई हार्दिक सागत्छ आजेको 59 स्रिंखला तुर्योधन को आमारन आम्शन शंगा सम्बत्च छ आमिले आमारन आम्शन बन्ने सब्द सुनेगा सहूं तर दुर्योधन लेपिनी आमारन आम्शन गरेगा थी पर उनले किना आमारन आम्शन गरी और उनको आमारन आम्शन सोरुप क्वस्तो थियो किकोलाई गरेगा थी मन्ने बारेमा यूँद्नी बदनमा की चर्चा गरीगोश़ सकुनीरा करणली दुरधन कुप्रसमसा गरदे दुरधनलाई बनवासी पांडवरु भयका ठामा जानको परीदित करे दुर्धन लाई सकुनी रा करण कुर्स अल्लाह स्विकारे बर करणली दिर्धराष्ट संग बनमा जानी प्रस्थाव राकी तर दिर्धराष्ट ले पिस्ता पिहलाई अश्विकार बर पुर्ण सकुनिले सम्जाय पेशी दुरधन आदिलाई दिर्धराष्टली बन्मा जानी अनुमति दिये सेना सेद बन्मा गयरा दुरधनली एका तिर गाईी हरुको रेखदे गर्ण थाली बनी औरका तिर दुरधन का सैनी करू पर गंदर्व हरुका बीचमा कटू सम्बाद मात्र भायना युद्धा पुनि बन्मा करूणली पराजय बेवर्नु परू परू पर्ण मात्र भायना दुरधन आदि सभी कवर भरू गंदर्व हरुद्वारा पराजित भाय अपहरण मा परू एस किसिमको दुखत समाचार पायर धर्मराज युदिष्टियली दुरधन हरु लाई छुटकारा दिलावना भिम्षिनलाई आदिस दिये बने एसका लागे अर्जुन लेपनी पर देक्या गरी पांडव पक्षर गंदर्व पक्षवी जिविद्ध होदा गंदर्वारु पराजित भाय दुरधन हरु ले छुटकारा पायर शेना साइद दुरधन फर्गिदा बाटामा बिजेता भाय को ठानेगा करणले दुरधन को अभिननदन गरी एसे संद्रमा करणलाई आहुनों पराजैको समाच अर्शुनावदा दुरधनले आत्मक्लानी साइद आमण अंचन बस्ने नेड़े गरेगा अर्जुन संगा गंदर्व का कुराकानी हुन्दा दुरधन हरु किन बनमा गयका थी बनने रस्यकुले गुथिए। तिति बेला उनलाई धरती फाटी दिये तिसे वित्र लुकने थिये जस्तो लाइए को थी। स्त्री अरुका शाम बिन भावली बादीर शत्रो अरुका बस्मा परेका अवस्तामा दुरधन इविश्टेर लाई जिम्मा लगाई एको थी। येस मन्दा ठुलो दोखा दुरधन का लागी के नहीं होना सक्ति वर जस लाइ दुरधन लेशने तिरस्कात गरी जस को सजनाई सत्रु बने उने बेक्ति वरले दुरधन लाइ सत्रु अरुको बंदन बाटा चुटायर जिवन दान डे महायुद्धमा मारियको भय बरु दुरधन का निम्दी कल्यान उने तियो तर तेस अवस्तामा जिवित्रवनो उनका लागी राम्रु भयन गंदर्मद्वार मारियको भय बुमणडल मा आपनो यस पहिदिन्तियो र इंद्र लुक मा अपलाई अक्षय पुण्यधान प्राप्त उन्तियो बनर जिवन बन्दा मर्णन इस्त्रियसकर बनी आमर अंशन गर्नी नेच्चेम अपवणो दुरधन धलागी अश्रवावी अपनो राध्धानी जान चाहिनन राध्धानी गयर आदरनी ये मानवा भरुषंग कोसरी बार्तालाव्जगरनी भन्नी कुराली उनलाई अत्तनत लजित पनायो और राध्धानी जानुभन्दा उनली आमर अंशन बस्ट में स्रियसकर ठाले उद्धन्ड मान्चले लाच्मी बिद्दार अश्रिदलाई पाहर पनी द्रकाल समल कल्यान में पाद्मा प्रतिष्टी दुनसात पेला जसरी माईले मद्र अहंकार मा डुवेर आमना प्रतिष्टा लाई गुमान पोगियो चो बरयात्रा के यो कुकर मा मेरा लागी योग्यत हियर मेरो दुर्वद्दिले मलाईने मुववस दुखदाई दुसकर्म गर्म बाद्दे बनायो जस्री गर्दा मेरो जिपनलाई संका के गिरामा डागी तस्तमात प्रायम उपाविष्टे नई शक्षा में जीवितुम प्रायम पविष्टन बनेगो ब्रत उपवास अर्धार आमण अंसन वही प्रकारव उपवास वनेगो अंसन जस्ते हो तस्तात प्रायम उपाविष्टे नई शक्षा में जीवितुम अर्धार तिसेलेम आमण अंसन वही प्रत उपवास वही प्रत उपवास प्रत उपवास वही प्रत उपवास वही प्रत उपवास गंदर वहरु बाट उद्धार गरिड़ा तपाय को अबमान होईना शत्कार नहीं गरे खासन एसेले शत्कार गर्दा तपायले शोक नहीं किने गरिदानों अंसा बने तपाय हरुले उणी हरुले तिरसकार गरिको भाईपो तपायले शोक नहीं कि गर्णों थे आत्मत्यागी यदो याती वाच्यताम चाय सस्करी और थाद आत्मत्यागर्मे बेगतेले अधोधती प्राप्त करदाशा और लोकमा पनी निंदाउंचा जसले अयस समेत फैलाउंचा परेरा दान वरुले दुरदन लाई शम्जागी साथे उनी हरले तपाय हरुको यो आत्मत्या सम्बंदे विजाले धर्मा अर्थ शुख यश प्रताप्र प्राक्रमको पनी नास्गार्शा बने शत्र हरुको अर्षा बढ़ाउंचा तेसेले यसलाई रोकन रुष मनेरा अनुरूद गरे धिती मात्र वहिन देवता हरुले पांडबर को आश्रे नीराहे काचन तरह हम्रो आश्रे दातात हजुर नहीं हुनोंचा बनेरा दानबर ले आत्मत्या नगर्न दुरदन लाई बारंबार आगरा गरे दानबर ले रात्मा गरेको आगरा का खाण एक प्रकारले दुरदन को विचार बदली सबिगो थियो तरह परिवर्थे तेस किशिन को विचार प्रकट वने बाए गो थिये बलीपल्टा बिहान करणा आयरा दुरदन लाई मर्ण होईना जिवन ठुलो वन्नी गुरा शम्दाई मरेका मांचेले कई नी सत्रोरु माथी बिल्या प्राप्त गर्न शक्तेना जो जिवित्र अंच उसले कुनी बिला सुखकु पनी सुखकु दिन पनी देशना सक्ष मरेका बिक्तेले कहां शुखाऊंच अनी कहां बिल्या प्राप्त गर्नी संभावना राँच यो समभय सोक मनावने होईना भायव्यत्र अधवा मर्नी समभय होईना भनेरा कणले दुरदन लाई येसरी संजाए नमिर्तो जयते सत्रुन जिवन भदराणी पस्यती मिर्तस्य भदराणी कोता कवरवी या कोतो जया नकालोद्दे विशादस्य बायश्य मरनस्यच अंतका करणसेद सबीको आगरलाई विचार गरदै रादान भरुका बचनरुको समीच मरन गरदै पांड भरुषका इर्द गर्नी निच्चे गरी शेनाली एरा दुरदन भस्तिना पुर्पिर भर्की यसरी आत्मलोचना पुरवग आमन अंसन बशी देहत्याग गर्नी निच्चे गरेगा करणली आहुन नेड़ेमा पुनर विचार गरेरा सबयलाई मन होईना जिवननाई स्रियास्कार्च बनने संदेश्ति परतेक मांचे सम्मान पुरवग मांचर जान्छ तर अबमान वा कलंक कोटिका लगाई दियेर सम्मान पुरवग मांचर न दिनी तत्व बने समाज मा वुक्तिके शक्रिया बहिर एका उन्छन तिन बाट सचे द्रहन सगियो र कसे को कुबर नचिताई कना सवई संगा सद्विभार गर्दई जान सगियो बने अप्रत्यासित रुपमा कोई पनी कलंकी त्र आद अबमानित उनाई परदएना साथे जीवन बन्नोने शंगर्षको पर्याय भयकाली ससाना कुराको प्राप्ती नहुदईमा जीवन देकी निरास वैर आत्नात्या गर्नों कायरत वाय के वहिना जुरुदणले आफू अप्रमानित वैर आमन अंसन गर्ण अग्रसर हुन परिको थियो तर बरतमानमा गरिने आमन अंसन अरुले मने अनेकम माग पत्रहरु पर्ष्टु गरिवेका अंसन र सम्मानित उने चान राखिवेका अंसन बर्तमान मा अपमा अंसन अरुमा रिरे अंसन को सुरुब लिदेशं रतिन मा जोड़ेनी आमन सब्दको जिवन ततापनी अराउंदे गये गुशा तिसले बर्तमान मा गरणी अंसन अरुमा प्राय कसे को माणा हुदेईना रतिन ले जिवन काई कल्पना गरिरे का अंसन उन्सन दर थाने नदीकन गरिने आत्मा त्यका गटना हरुगोई सेंखलावने विश्यवर दिन प्रति दिन काली लाग दुरुपमा बढ़दे गये रेकुछ येस उन्समा पस्चिमी सस्किर्थिक उत्सवर भाव रच्वरम बावदेग बादी जिवन सैडिराईने प्रमुकारक तत्त कुरुपमा लिलाशबीन सेंखलावने वास्तेविकरुपमा आमन अन्सन बसनो देवतागा लागी केई दिन को लागी उबवास बसनो केई प्राप कि अत्र गुर्पमा प्रयोकार्ने जिनन आमन अन्सन छा नेपाली समधायमा तो निस्चे ने दुस्प्रविर्तियों रर तेसलाए निराग्रान गरन पर्षा राअवना आःश्रन आरू शद्ध होदी जान सके बने आहना कर्मा रू सुद्ध होदी जान सके बने पसेले प्रवाद बस मेंगे का कमी कमदरियों पड़ती हामिले चेमा आजना गरदे प्रवाद बस Prof. अजया आजना गरदे